बीजेपी में प्रदेश प्रभारी मुरलीधर राव के बयान की आग अभी ठंडी भी नहीं पड़ी थी कि अब देश के सुप्रसिद्ध कवि पंडित सत्यनारायण सत्तन की एक कविता ने इस आग को अब और सुलगा दिया है। सत्तन गुरु की यह कविता सोशल मीडिया पर अब जमकर तहलका मचा रही है, जिसे लेकर खुद सत्तन गुरु ने MP NEWS के editor in chief Mahendra Singh के साथ बातचीत में अपनी पीड़ा को कुछ यूं बयां किया। देखिए एक खास बातचीत।
वो अटल जी के ज़माने के नेता हैं, इसलिए अपने कहे हर वाक्य पर अटल रहते हैं। वो आडवाणी युग के नेता हैं, इसीलिए उनकी वाणी में प्रखरता है और सत्यता परिलक्षित होती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं देश के सुप्रसिद्ध कवि और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता श्री सत्यनारायण सत्तन जी की। सत्तन जी से सीधी बात करेंगे, कारण भी साफ है क्योंकि मध्य प्रदेश की राजनीति में एक भूचाल आया है। जब बीजेपी के एक बड़े नेता कहते हैं कि ब्राह्मण और बनिए तो उनकी जेब में है, आखिर उनके इस बयान के क्या तर्क हैं और इस बयान को लेकर एक कवि का हृदय जब अपनी वाणी से अटल शब्दों को अभिव्यक्त करता है तो बात बड़ी गहरी हो जाती है। सत्तन गुरु जी से आपकी मुलाकात कराते हैं। आदरणीय गुरु जी, आपके बारे में मैं कुछ कहूँ मेरे पास शब्दकोश कम पड़ जाएगा, क्योंकि आप जो कहते हैं वो अटल होता है और आपकी वाणी जो है वो बड़ी प्रखर होती है। क्या वाकई में मुरलीधर राव जी, जो कि मध्य प्रदेश के भारतीय जनता पार्टी के प्रभारी हैं, उनके इस बयान से आप वाकिफ हैं और क्या आपके मन की पीड़ा है?
प्रभारी का दायित्व होता हैगा कि संगठन को सुनियोजित तरीके से विकास के मार्ग पर ले जाए, उन्नति के पथ पर ले जाए, उसे ऐसा उत्कर्ष दे जिसे देख कर के हमारे जो विरोधी वर्ग के लोग हैं वो इस बात को भी स्वीकार करें कि हाँ, नैतिक रूप से इस पार्टी ने उत्थान किया। जिस नैतिकता को लेकर के अटल बिहारी वाजपेयी जी के नेतृत्व में इस पार्टी का संगठन गठित हुआ था, उस पार्टी की वो सारी की सारी मान्यताओं को धूल धूसरित करने के प्रयास जो है आज वर्तमान में किए जा रहे हैं। कार्यकर्ता जो है वो निराश्रित की तरह आश्रय की खोज में, ऐसी स्थिति में बड़बोलापन जो पार्टी को क्षति पहुंचा सकता है, ये कहीं से कहीं तक उचित नहीं कहा जा सकता। ब्राह्मण हो या वैश्य हो, तो उसके अलावा दो वर्ण और भी हैं। जब वो आपकी जेब में है तो वो आपकी जेब से छिटके हुए हैं क्या? आपकी जेब इतनी भारी हो गई है क्या? हैं? आप अपने शब्दों का उपयोग करें, प्रयोग करें तो संगठनात्मक गतिविधियों को गढ़ने के लिए करें। गीत तो आप गाते हो, संगठन गढ़े चलो, सुपंथ पर बढ़े चलो, तो ये कौन से सुपंथ पर चल रहे हैं आप? कोई कैसे संगठन को गढ़ रहे हैं आप? ये पीड़ादायक है। और हम सभी के जो लोग जनसंघ के ज़माने से इस ध्वज को थाम करके अपनी यात्रा को बरकरार किए हुए हैं, उनको अपनी जेब में रख करके चलोगे? मतलब हम ब्राह्मण और बनिए वर्ग के लोग जो हैं उनमें विवेक ही नहीं है। जो व्यवसाय करते हैं, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियां चलाते हैं, बड़े-बड़े व्यवसाय करते हैं और आपको सहयोग करते हैं, वो आपको आप उन्हें आप अपनी जेब में लेकर के चलते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी, दीनदयाल उपाध्याय, मुखर्जी साहब सब आपकी जेब में ही है क्या?
है, बोलने से पहले विचार करना बहुत अच्छी बात है और केवल अपने रुआब में, अपने पद की गरिमा में, अपने सत्ता के मैदान धोकर के यदि आप भाषा का उपयोग करोगे तो निस्संदेह तो उसकी ध्वनि विपरीतार्थक होगी।
गुरुदेव, आपने एक कविता भी लिखी है, वो सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हो रही है। वो कविता क्या है, उसका भावार्थ क्या है? हम चाहेंगे कि थोड़ा आपके श्रीमुख से उस पर थोड़ा प्रकाश आप।
कविता जो है वो उनके द्वारा की गई क्रिया, उनके द्वारा दिया हुआ बयान, उस बयान से एक वर्ग विशेष को पहुँची हुई जो पीड़ा है, उस पीड़ा के संदर्भ में विवेचनात्मक है। आप इतने समर्थ पुरुष नहीं हैं कि किसी वर्ग को अपने जेब में रख करके मनचाहा उपयोग कर सको, या ये दो वर्ग कोई आपके हाथ के वो मोबाइल्स नहीं है जिसमें आप चाहे जौन सा चैनल लगा लो, चाहे जौन सी स्थितियों को देखना मंजूर करो। हैं, आपके द्वारा कही गई बात जो है अनुचित है और इस बात के लिए आपने खेद प्रकट करना चाहिए, माफ़ी मांगना चाहिए, हैं। लेकिन नहीं, एक वर्ग को नाराज करके जो आप, आप अपने आप को तो पुरुषोत्तम बना रहे हैं, लेकिन पार्टी को जो क्षति पहुंचा रहे हैं उसका विवेक कहाँ गया आप?
इसका नुकसान होगा राजनीतिक रूप से भारतीय जनता
निस्संदेह होगा। एक ब्राह्मण अपना अपना संगठन लेकर के चलते हैं, वणिक अपना संगठन लेके चलते हैं, महाजनों समाज के बड़े बड़े अधिवेशन होते हैं, हैं और महाजन जो है इकट्ठे होकर के आगे बढ़ने की आगामी रीति नीति बढ़ते हैं। ब्राह्मणों के द्वारा भी संगठन चलाए जाते हैं, विश्व स्तर पर चल रहे हैं ब्राह्मणों के संगठन। सर्व ब्राह्मण एकत्रित होकर के प्रजातंत्र में अपनी शक्ति के समुच्चय को उद्घाटित करना चाहते हैं। तो ऐसी स्थिति में आपकी जेब में रख करके आप उन्हें घूमोगे, या, या आप ही केवल बुद्धिमान हो, बुद्धि का सारा ठेका आप ही के पास में आकर के विराजित हो गया है, वो सब बुद्धि से खा, खाली हो गए क्या? है? इस तरीके के बयानात प्रजातंत्र में आपके उन्माद को प्रकट करते हैं। ऐसा लगता है कि इस जो नशा पी करके आदमी उन्मादी हो जाता है, तो सत्ता भी एक दारू का नशा ही समझ करके आपने उसे ग्रहण कर लिया और उस उन्माद में चाहे जो बक दोगे तो समाज स्वीकार कर लेगा क्या?
मतलब ये हानिकारक है।
निस्संदेह हानिकारक है। और वो हानि उनके लिए तो क्या है, वो तो एक इकाई है, कुल मिला के एक व्यक्तित्व है, हैं? लेकिन इसका जो की जो हानि है वो अगर मिलकर के तो संगठन पर जाएगी ना, है? फिर हम कैसे गाएंगे कि संगठन गढ़े चलो, सुपंथ पर बढ़े चलो। अगर ये सुपंथ है तो इस सुपंथ पे हमें नहीं चलना कि ये हमारी जेब में पड़े हुए हैं, हम चाहे जैसे भी उपयोग करें। जेब में मुद्राएं होती हैं, ब्राह्मण और बनिए जो है वो मुद्राएं नहीं है आपकी, जो आप जिन्हें चाहो जैसा चाहो वैसा खर्च करोगे। और असल बात तो ये है कि आज तक भारतीय जनता पार्टी के निर्माण से लगा करके विकास तक की यात्रा में इन दोनों ही वर्गों का योगदान है।
ठीक है, अब आप उन्हें जेब में लेकर के चलो, तो वो भी अब समझ लग गए इस बात को कि उनकी वस्तु स्थिति इस समाज में आपकी पार्टी में किस तरीके से परिलक्षित की जा रही, चिन्हित की जा रही।
गुरुदेव, आपकी लेखनी में जो पंक्तियाँ आई हैं, ये पंक्तियाँ क्या हैं? आपने इसका भावार्थ तो हमें समझा दिया, लेकिन इन पंक्तियों को भी जो है आपने एक पराकाष्ठा दे दी है और इन पंक्तियों के पढ़े जाने के बाद, इसके लोगों के समाज के बीच में जाने के बाद अब तरह-तरह के विचार जो हैं लोग अपने अभिव्यक्त कर रहे हैं, प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं।
उन मैंने जो प्रतिक्रिया दी ठीक उसी तरीके से उन्होंने, मुरलीधर जी ने जो बात कही थी उससे यही कहा था कि ब्राह्मण और बनिए उनकी जेब में है, तो क्यों, क्या समझ करके कहा उन्होंने? मैंने उस उनकी प्रतिक्रिया पे अपनी प्रतिक्रिया दी। मैं मैंने उनसे यही कहा कि ब्राह्मण और बनिए को जेब में लिए फिरते, ब्राह्मण और बनियों को जेब में लिए फिरते भाजपा के महासचिव मुरलीधर राव जी, आप महासचिव हैं, संगठन का काम कर रहे हैं, जोड़ने का काम कर रहे हैं या तोड़ने का काम कर रहे हैं? हैं ब्राह्मण और बनियों को जेब में लिए फिरते ब्राह्मण के भाजपा के महासचिव मुरलीधर राव जी, नड्डा ने तो गड्ढा खोदा हिमाचल में, नड्डा ने तो गड्ढा खोदा हिमाचल में, आप किस बूते पर दिखा रहे ताऊ जी? ब्राह्मण अटल जी ने भाजपा को अटल किया, एक वोट तक का नहीं किया मोल भाव जी। आप अपनी जेब में चाहे जितना भी भरो आप, आ, चाहे जितना भी अपनी जेब में भरो आप, लेकिन भाजपा की मत डुबाओ नाव जी, लेकिन भाजपा की डुबाओ मत नाव जी। हमारे संगठन को तमाम ब्राह्मणों ने, बनियों ने और अन्य अन्य सामान्य कार्यकर्ताओं ने अपने तन मन वचन और धन सबसे सींच करके पुष्पित पल्लवित किया है। एक आप ही आए ऐसे जो कि जेब में लिए फिर रहे हैं। ये मुखर्जी और अगर आपकी जेब में तो ये भी आपकी जेब में होना चाहिए।
जी, जी, जी।
कौन है वो? श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे जिन्होंने जनसंघ की स्थापना की, जनसंघ कन्वर्ट हुआ भारतीय जनता पार्टी में, इसका स्वरूप बदला। तो मुखर्जी और उपाध्याय दीनदयाल जी, श्यामा प्रसाद जी, उपाध्याय जी, दीनदयाल जी, ये दोनों ही ब्राह्मण थे।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
आप तो उनकी पूजा करते हैं, उनकी जयंतियां मनाते हैं, उनके नाम पर जुलूस निकालते हैं, उनके लिए ये कहते हैं कि आप प्रेरणा लो इनसे, हैं?
जी, जी।
तो हम ये कहना चाहते हैं कि मुखर्जी और उपाध्याय दोनों ही ब्राह्मण थे, आपकी जेब में दोनों ही समा गए।
हम्म, हम्म।
मोदी की गोदी में महासचिव बने आप, शिवराज की मेहनत धूल में मिला गए। इस प्रदेश को बनाने में, उसके, उसके उत्थान करने में, लोगों को अपने से जोड़ने में जो मेहनत शिवराज सिंह ने पिछले वर्षों की है, एक दशक के बाद डेढ़ दशक तक की जो यात्रा उस आदमी की है, उस पर धूल डालने आए क्या आपकी उस संगठन को और मजबूत करने आए हो? मोदी की गोदी में महासचिव बने आप, शिवराज की मेहनत धूल में मिला गए, भारी भरकम पाकिट में जो अहंकार भरा उसी अहंकार के गड्ढे में रमा गए। भाजपा को जनता ने सामा सम्मान सौंपा था, भाजपा को जनता ने सम्मान सौंपा था, आप उस मान को मिट्टी में मिला गए, आप उस मान को मिट्टी में मिला गए। ये बात मैंने तो केवल दो छंदों में कही, अब तीसरा छंद और निवेदित करना चाहता हूँ मैं, जो अभी तक उसके प्रकाशन की स्थिति नहीं हुई, ये पहली बार प्रकाशित होगा आपके माध्यम से।
जी गुरुदेव।
मैं ये कहना चाहता हूँ उनसे कि ब्राह्मण और बनिए यदि जेब से निकल गए तो आप फिर कटोराधर बनकर रह जाओगे, आप फिर कटोराधर बनकर रह जाओगे। दिखाओ घमंड आप सच्चे कार्यकर्ताओं को, कार्यकर्ता खिसके तो अबाध बह जाओगे, बिना बाधा के बह जाओगे, कोई नहीं पूछेगा आपको। कार्यकर्ता खिसके तो अबाध बह जाओगे। सत्ता का नशा पीकर आप जिस बहक में हैं, बाबरी के गुंबदों सा एक दिन ढह जाओगे, बाबरी के गुंबदों सा एक दिन ढह जाओगे, छूट जाएंगे मान सम्मान वायुयान, आखिर फिर चाय की दुकान ही चलाओगे।
चलिए, बहुत बड़ी बात है। कहा जाता है कि जो सत्तन गुरु जी के शब्दों का महासागर है, यदि उसमें गोता लगाने की शुरुआत एक बार की जाए तो वो अंतहीन है, उसका कोई सिरा, उसका कोई अंत आपको नहीं मिल सकता। लेकिन सत्तन गुरु जब भी कुछ कहते हैं तो अपने दिल से कहते हैं, वो गुस्से में नहीं बल्कि अपनी पीड़ा को अभिव्यक्त करते हैं पंक्तियों के माध्यम से। और लगता है कि न केवल भारतीय जनता पार्टी बल्कि समूल राजनीति में भी जो है एक नैतिकता की बात होना चाहिए और दायरे में रहकर शब्दों का चयन होना चाहिए। शायद कुछ ऐसा जो साहस है वो केवल एक कविराज ही दिखा सकते हैं, जो कि राष्ट्रकवि पंडित सत्तन गुरु जी यहाँ पर दिखा रहे हैं। उम्मीद है कि इन भावा, भावार्थ के साथ ही जो पंक्तियां आप तक पहुंची हैं ये ज़रूर से जिम्मेदार कानों तक भी जाएंगी और जो मध्य प्रदेश की राजनीति में एक सियासी लहर आई है उसमें ज़रूर आने वाले कल में तब्दीली देखी जाएगी। फिलहाल इतना ही। MP NEWS के लिए वीडियो जर्नलिस्ट अरुण यादव के साथ महेंद्र सिंह की रिपोर्ट।